तो कुछ नया सीखने के माध्यम से अपन यहाँ पर आ आ चुके हैं और the noun kinds of noun एक तो अपन जानकारी लेंगे। आज जो होने वाला है अपना वो संपूर्ण जो सेशन है वो होने वाला है Noun के बारे में, जिसके बारे में आ, मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैंने इससे पहले वाले वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ। Noun के बारे में, प्रोनाउन के बारे में, एडजेक्टिव, एडवर्ब, इंटरजेक्शन और डिटर्मिनर, सारे की सारी डिटेल्स इंट्रोडक्शन बेस जो है इससे पहले वाले में मैं बता चुका हूँ। अब अपन आ, मैं बता रहा था वहाँ पर भी तुम्हें कि लेवल तो आ, बिल्कुल बेसिक लेवल से अपना वहाँ पर हो गया था। अब अपन बात करेंगे बिल्कुल बेसिक टू हाई लेवल से, जितने भी कंप्लीट रूल्स हैं एंड रेगुलेशंस हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस जहाँ जहाँ पर फॉलो होती है उनके बारे में आज अपन चर्चा करेंगे। तो द द Noun, सबसे पहले द Noun मैंने आपको वहाँ पर बता चुका हूँ कि Noun Noun क्या होती है और काइंड्स ऑफ Noun, अगर Noun होती हैं तो उसके प्रकार कितने होते हैं और किस किस प्रकार की जो Noun होती है वो और किस प्रकार की Noun को क्या क्या नाम दिया गया है उसके बारे में आज अपन स्टडी करने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। A noun is a word, एक Noun वो शब्द है used as a name of person, जो नाम है एक प्रकार से पर्सन का, एक प्रकार से place का, एक प्रकार से थिंग का, उनके लिए है जो यूज्ड किया जाता है, प्रयोग में लाया जाता है। नोट की अगर बात करें यहाँ पर, the word the word thing is use to mean anything that we can think of, कि जो शब्द वहाँ पर जो प्रयोग किया जाएगा वो शब्द Noun में वो होना चाहिए जिसके बारे में अपन वी कैन थिंक ऑफ, हम उसके बारे में सोच सके, वही अपन Noun कहेंगे कंप्लीटली। हाई लेवल से भी देख लो, लो लेवल से भी देख लो। Look at the following sentence, यहाँ पर कुछ एक सेंटेंस दे रखा है आपको। Ashoka was a wise king, कि जो अशोका है वो एक प्रकार से बुद्धिमान राजा था। अब यहाँ पर देखिए, इसको मैं प्रीफर किस हिसाब से करूँगा, जो लाइन बाय लाइन अपन समझ रहे हैं। द Noun अशोका, जो अशोका Noun है, refers to a particular king, वो तो किसको किसको प्रीफर कर रहा है, एक विशेष राजा को वो प्रीफर कर रहा है। बट द Noun किंग, लेकिन जो Noun है अपना जो किंग, माइट बी अप्लाइड, वो अप्लाइड किया जाता है टू एनी अदर किंग, वो किसी दूसरे राजा के लिए भी वो किंग प्रयोग में लाया जा सकता है, as well as to Ashoka, जैसे कि अपन अशोका के सामने लेकर आए। We call Ashoka a proper noun. अगर अपन जब उसकी वेराइटीज़ की अगर बात करेंगे, काइंड्स ऑफ नाउन्स की अगर बात करेंगे, तो ये अपना एक Proper Noun हो जाएगा। और एंड अ किंग, जो किंग है, जो किंग अपन किसी दूसरे राजा के लिए भी प्रयुक्त कर सकते हैं, तो वो हो जाएगा अपना एक प्रकार से Common Noun. तो ध्यान रखिएगा कि Common Noun क्या होता है और Proper Noun क्या होता है। Proper Noun में वो आता है जिसको स्पेशली पर्टिकुलर प्रीफर प्रीफर किया जाता है, और Common Noun वो होता है जो आ, किसी जो Common Noun वो होता है जो Proper Noun भी हो सकता है एक प्रकार से। तो देखिए यहाँ पर कुछ सिमिलरिटी देखते हैं अपन कि Sita is a proper noun, Sita एक प्रकार से Proper Noun है।
वाइल जबकि girl is a common noun. अब अपने को पता है कि सीता जो नाम है, ओनली वर्ड्स की बात कर रहे हैं कि वो जो वर्ड है सीता वो Proper Noun है, लेकिन जब अगर वो लड़की है तो लड़की अगर गर्ल की अगर बात आती है तो वो Common Noun हो जाती है। आ, उसके बाद अपन देखते हैं कि Hari is a proper, Hari तो क्या है अपना, हरी जो नाम है वो Proper है, जबकि वाइल्ड बॉय, बॉय अगर आता है तो वो अपना Common हो जाता है। जैसे Kolkata is a proper noun. अब देखिए थोड़ा सा डिफिकल्ट है यहाँ पर ये, Kolkata is a proper noun, Kolkata जो है वो Proper, proper Noun है। वाइल्ड सिटी अगर उसकी बात की जाए कि सिटी, तो सिटी सीधी सी बात है कि क्या हो जाएगा, Common Noun हो जाएगा, कोई सी भी सिटी हो सकती है। India is a proper noun, अपना जो इंडिया है, जय हिंद, वो Proper Noun है, जबकि कंट्री की अगर बात आ जाती है तो वो एक, एक प्रकार से Common Noun हो जाती है। आशा करता हूँ यहाँ तक तो समझ में आया होगा। इसके बाद अपन थोड़ा सा लेवल अप करते हैं। अब the word is common noun because, जो वर्ड है girl is a common noun because it is name common to all girls, क्योंकि ये सभी लड़कियों के लिए समान है या फिर सभी लड़कियों के लिए गर्ल्स को प्रयुक्त में किया जा सकता है। While Sita is a proper noun, लेकिन जब हम बात करते हैं कि सीता एक Proper Noun है because it is the name of particular girl, क्योंकि ये इसलिए है, Proper का मतलब हो गया एक प्रकार से बिल्कुल जटिलता से जमा हुआ रहना, कि it is the name of particular girl, क्योंकि ये नाम है एक विशेष कोई पर्टिकुलर लड़की का। अब इसकी डेफिनेशन की अगर बात करें अपन तो डेफिनेशन देखिए, a common noun is a name given in a common to every person और thing of the same class और kind. Common here means shared by all. अब देखिए कि Common Noun जो है is a name given common to every person, जो कोई भी व्यक्ति हो जिसे अपन दे सकते हैं वो नाम, और थिंग कोई सी भी चीज़ हो ऑफ द सेम क्लास, लेकिन वो किस क्लास का, सेम क्लास का होना चाहिए और सेम Kind का होना चाहिए और सेम वेरिएशन का वो होना चाहिए। जैसे अब अपन common है और means shared by all, common वो होता है जिसको अपन शेयर कर सकते हैं सभी के साथ एक प्रकार से। अब डेफिनेशन टू देखिए कि proper noun is the name of some particular person और place. जब Proper Noun की अगर बात की जाती है तो ये पर्टिकुलर पर्सन और place के बारे में बात चली जाती है। तो proper means one's own, proper का मतलब होता है एक प्रकार से किसी एक का। हैंस इस प्रकार a proper name is a person own name, इस प्रकार अपन Proper नाम है जो एक पर्सन का नेम हो गया, एक प्रकार से व्यक्ति का स्पेसिफाइड कर दिया उसने, वो नाम हो गया। नोट जब अपन देखते हैं यहाँ पर लास्ट वाला, Proper Noun जो है और always written with a capital letter at the beginning. तो ध्यान रखिएगा कि जो Proper Noun जो रहेगा वो हमेशा जब लिखा जाएगा तो उसका जो बिगिनिंग जो लेटर होगा, स्टार्टिंग जो लेटर होगा, वो हमेशा कैपिटल लेटर होगा।
थर्ड नंबर की स्लाइड में अपन जानेंगे proper nouns are sometimes used as common nouns, कि जो Proper Noun जो होती हैं, कुछ एक्सेप्शन मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ दोस्तों, रूल एक भी नहीं छूटने वाला, कि Proper Noun जो है वो कभी कभार क्या होता है, Common Noun की तरह भी प्रयोग में लाई जाती हैं। जैसे he was the luck man of his age. अब देखिए यहाँ पर ब्रैकेट में दे रखा है द वाइजेस्ट मैन। अब इसे अपन Common Noun में लेकर जा सकते हैं, नहीं ला, नहीं लेके जा सकते हैं, जा सकते हैं। Kalidas is often called the Shakespeare, the greatest dramatist of India. अब यहाँ पर अपने को कि कालिदास जो है वो अभिप्राय शेक्सपियर का, शेक्सपियर कहे जाते हैं, द ग्रेटेस्ट ड्रामेटिस्ट के ऑफ इंडिया में जिसे जाना जाता है। तो यहाँ पर देखिए Proper Noun जो है वो समटाइम Common Noun के रूप में भी हो रहा है। अब मतलब शेक्सपियर के, शेक्सपियर के साथ तुलना की जा रही है और लकमैन यहाँ पर वो हो रहा है। तो यहाँ पर as a comparative, as a comparative जब तुलनात्मक संदेश की अपन बात करते हैं तो Proper Noun को अपन कभी कभार Common Noun में भी यूज़ कर लेते हैं। Proper noun, proper noun are sometime used as a common noun. ये वाला रूल कंप्लीट हो गया। इसके बाद आगे चलते हैं। अब देखिए उसमें एक चीज़ थी, common noun include what are called collective noun and abstract noun. Common noun जो शामिल करती हैं, अब यहाँ पर फोकस करना, आप केवल Common Noun की बात की जा रही है न कि Proper Noun की। जब Common Noun है जो इंक्लूड करती हैं, शामिल करती हैं, व्हाट आर कॉल्ड जो कही जाती हैं collective Noun, एक प्रकार से collective Noun जो रहेगी वो Common Noun रहेगी, एंड Abstract Noun, और जो Abstract Noun है वो ये रहेगी। अब देखिए अपन जब जानेंगे अपन की collective Noun अपन ने पढ़ा आ, बोला तो collective Noun वाकई में होती क्या है, तो देखिए a collective noun is the name of the name of a number, कि एक collective Noun वो होती है नेम ऑफ नंबर और कलेक्शन के बारे में इसमें जानकारी अपने को मिलती है, चाहे वो पर्सन हो चाहे वो थिंग हो, लेकिन वहाँ पर कोई ना कोई कलेक्शन होगा या फिर मेनी नंबर्स में वहाँ पर अपने को जानकारी दी होगी, टुगेदर एक साथ, and spoken of as one whole, लेकिन जब अपन उनको बोला जाए तो सभी का एक साथ ही उनका प्रयोग होना चाहिए। जैसे क्राउड, क्राउड मतलब होता है भीड़, भीड़ मतलब भी आ, तो वहाँ पर ये collective Noun हो गई दोस्तों, कि वहाँ पर भीड़ है, एक से ज़्यादा है, लेकिन सभी को एक ही कैटेगरी में रखा जा रहा है, तो ये एक प्रकार से collective Noun हो गई। मॉब हो गई, मॉब मतलब भी भीड़ ही होती है, टीम हो गई, फ्लक हो गया, हर्ड हो गया। कुछ एग्जांपल्स यहाँ पर दे रखे हैं। नेशंस, पार्लियामेंट, कमेटी जिनको अपन कह सकते हैं। अ फ्लीट, अ फ्लीट यहाँ पर अ कलेक्शन ऑफ शिप्स और वेसल्स, जहाज़ों का जो समूह रहता है उसे अपन अ फ्लीट कहते हैं। तो अ फ्लीट अगर, अगर एग्जाम्पल अगर दिखने को मिले तो अ फ्लीट जो है collective Noun है। An army, an army collection of soldiers, तो ये भी collective Noun है। A crowd, collection of people, the police disperse the crowd. The French army was defeated at Waterloo. The jury found the prisoner guilty. A herd of cattle is passing. ये सारी की सारी जो है ये collective Noun है। तो ये वाला रूल भी समझ में आ गया कि collective Noun क्या होती हैं। आगे चलते हैं। अब Abstract Noun की अपन बात की थी और Abstract Noun इसकी एक वैरायटी होती है। तो देखिए Abstract Noun is usually name of quality, एक गुणवत्ता का नाम होता है, action कोई कार्य का नाम होता है, और स्टेट कंसिडर्ड, जो स्टेट होती है, जो जो स्थिति होती है, जो कंसिडर्ड की जाती है, एक प्रकार से मानी जाती है, किसकी, apart from the object to which it belongs. जो हमारा सेंटेंस में जो ऑब्जेक्ट है और वो जहाँ से बिलोंग करता है और जिसकी वो quality है और जिसका वो action है और जिसकी वो स्थिति है, ये तीनों चीज़ें जहाँ पर दर्शाई जाएगी वहाँ पर है जो Abstract Noun होगा। Abstract Noun के लिए मैंने तुम्हें इससे पहले वाले वीडियो में थोड़ी सी हिंट देखी थी, दी थी कि quality हो गया, जैसे गुडनेस, अच्छाइयाँ, honesty is the best policy, जैसे कि अब अपन उनको केवल समझ ही सकते हैं, जैसे विंटर हो गया, हॉट हो गया, समर हो गया, ये सारी जो चीज़ें हैं ये एक प्रकार से Abstract Noun में ही आती है। Kindness, whiteness, darkness, hardness, brightness, honesty, wisdom, bravery, लेकिन इनको अपन केवल समझ ही सकते हैं, न तो इनका प्रयोग proper Noun में लाया जाएगा, न collective Noun में लाया जाएगा, किसी में भी नहीं आएगा, बल्कि एक ही जो Noun का जो वैरायटी है उसमें लाया जाएगा, ये Abstract Noun में। क्योंकि action की अगर बात करें तो लाफ्टर, जब अपन लाफ्ट हंसते हैं तो वो भी क्या है, laughter, theft, moment, judgement, hatred, ये सारे की सारी action है। लेकिन ये action हमें कुछ इस प्रकार सिखाते हैं, जैसे हेट्रेड हो गया, नफरत करना हो गया, जैसे अपन अपन तो action कर रहे हैं लेकिन ये Abstract बन रही है, भावना, भाव, कुछ भाव से संबंध ये बना रही है। मूवमेंट हो गया, जजमेंट हो गया, थेफ्ट हो गया, लाफ्टर हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें Abstract Noun में इन्वॉल्व करती है। The names of the arts and science, जैसे आर्ट्स और एंड साइंस जो है, Grammer है, म्यूजिक है, केमिस्ट्री है इत्यादि, आर आल्सो Abstract Noun. जितने भी आप सब्जेक्ट पढ़ते हो वो सारे के सारे सब्जेक्ट क्या है, Abstract Noun है। जैसे English, सब कुछ Abstract Noun है। यहाँ पर देखिए Grammer हो गया, म्यूजिक हो गई, केमिस्ट्री हो गई, या फिर इत्यादि, आपकी साइकोलॉजी मान लो, कुछ भी फिलोसॉफी मान लो, कुछ भी। We can speak of a brave soldier, a strong man, a beautiful flower, but we can also think of these qualities apart from any particular person or thing and speak of bravery, strength, beauty by themselves. जो ब्रेवरी है यहाँ पर, और उसके बाद इसने ब्यूटी है, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये किस में आ रही है, ये Abstract noun में आ रही है। So also we can speak of what persons do और फील। तो इस प्रकार अपन कह सकते हैं कि जो व्यक्ति है वो आ, क्या कर रहा है, जैसे एक्शन में क्या कर रहा है, जो मैंने हेट्रेड जजमेंट वह सब बताया, और किस प्रकार का वो फील कर रहा है, ये एक जो पार्ट होता है, इसी पार्ट को अपन क्या कहते हैं यहाँ पर abstract noun. From the person themselves and give it a name, और जब उसे अपन नाम दे देते हैं। The word abstract means down of, जो डाउन ऑफ जो मीनिंग होता है वो ही Abstract का रियलिस्टिक मीनिंग होता है दोस्तों। ये English में फैक्ट भी है। तो आ, आगे स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Abstract noun are formed, जिसका जो फॉर्मेशन जो होता है एक प्रकार से इसका फॉर्मेशन भी आता है। Abstract Noun का फॉर्मेशन कोई नहीं बताने वाला है दोस्तों, ध्यान रखना। आ, तो Abstract Noun की जो फॉर्म्ड होती है फ्रॉम एडजेक्टिव एज की तरह, जैसे काइंडनेस फ्रॉम काइंड, काइंडनेस से तो ये काइंड बन जाता है, होनेस्टी से ये होनेस्ट बन जाता है। Most abstract noun are formed thus, जो मोस्टली जो है, मोस्ट, मोस्ट का मतलब समझते हो ना दोस्तों, महत्वपूर्ण जो सबसे जो अपन Abstract Noun की बात कर रहे हैं, तो मैं बहुत ही ज़्यादा डीप में लेके चला गया हूँ आपको Abstract Noun में, तो ऐसा नहीं है कि आ, तो मोस्ट Abstract Noun जो है वो कहाँ से आएगी, वो एडजेक्टिव से आएगी। मोस्ट की बात कर रहे हैं। अब देखिए फ्रॉम वर्ब से भी आ जाती है, जैसे एज ओबीडियंस से ओबे हो गया, ग्रोथ से ग्रो हो गया, तो ये सब क्या है, हाँ एक प्रकार से abstract noun. From common noun से भी आती है दोस्तों। अब देखिए Common Noun से कैसे, जैसे चाइल्डहुड हो गया, तो चाइल्डहुड तो किसी का भी हो सकता है ना, तो Common हुआ। अब चाइल्ड जो हुआ ये तो क्या हुआ अपना Abstract ही हुआ। और स्लेवरी गुलामी एक प्रकार से फ्रॉम ये स्लेव से हुआ दोस्तों। Another classification of noun is whether they are countable or uncountable. Nouns are the names of object, people, etc that we can count. अर्थात अब इसका मतलब ये बहुत ही बड़ा लेक्चर होने वाला है दोस्तों, या फिर बहुत ही छोटा लेक्चर होने वाला है जिसमें मैं आपको काउंटेबल और अनकाउंटेबल की सारी की सारी दिक्कत सॉल्व कर दूंगा। जे आप कहीं पे भी अपन दस बार वीडियो देखते हैं लेकिन फिर भी समझ में नहीं आती, तो देखिए जो इनकी अनदर जो क्वालिफिक अनदर जो क्लासिफिकेशंस जो होती है इनकी नाउन्स की, इज वेदर दे आर, कि वो किस टाइप से होती है। क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं दोस्तों अपन, तो काउंटेबल और अनकाउंटेबल। काउंटेबल का मतलब होता है दोस्तों गिनने योग्य, और अनकाउंटेबल का मतलब होता है जिनको गिना नहीं जा सकता। तो काउंटेबल नाउन्स और नेम्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स, चाहे किसी चीज़ों के नाम रहेंगे, चाहे लोगों के नाम रहेंगे इत्यादि, ये रहेंगे, कुछ भी रह सकता है जिसको अपन काउंट कर सकते हैं। अपने को बस सीधी सी Noun पहचाननी है और सीधा से उसको बताना है कि काउंटेबल है या फिर नहीं है या फिर अनकाउंटेबल है। तो देखिए बुक हो गया, पेन हो गया, एप्पल हो गया, बॉय हो गया, सिस्टर हो गया, डॉक्टर हो गया, हॉर्स हो गया, ये सब सारी की सारी अपनी काउंटेबल Noun है। जब अपन आगे बात करते हैं अनकाउंटेबल नाउन्स और uncountables are the names of things which we can not count, जिनको अपन गिन नहीं सकते हैं। अर्थात मिल्क हो गया, ऑयल हो गया, शुगर हो गया, गोल्ड हो गया, होनेस्टी हो गई, समर हो गई, हाई गर्मी हो गई। दे मेनली डिनोट सब्सटेंस, ये केवल डिनोट करते हैं अपने सब्सटेंस को एंड Abstract थिंग्स को, जो भावनात्मक जो चीज़ें होती हैं उनको। Countable nouns have plural form, countable noun का प्लूरल फॉर्म भी होता है, काउंटेबल Noun का प्लूरल फॉर्म फॉर्म भी होता है, while uncountable nouns do not, जबकि अनकाउंटेबल नाउन्स का कभी भी प्लूरल फॉर्म नहीं होता है दोस्तों। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल यहाँ पर निकल कर आता है कि काउंटेबल Noun तो जो है प्लूरल फॉर्म बनता है, लेकिन जो अनकाउंटेबल Noun है वो कभी भी प्लूरल नहीं बन सकती है। जैसे for example we can say, हम कह सकते हैं बुक्स, तो बुक्स, बुक तो क्या थी हमारी काउंटेबल थी, तो यहाँ पर अपने एस लगा दिया तो ये अनकाउंटेबल नहीं होगी दोस्तों, ये अनकाउंटेबल नहीं होगी। तो बुक्स जो है यहाँ पर, but we can not say milks, लेकिन अपन यहाँ पर Abstract Noun का जो है उसको अपन अनकाउंटेबल या फिर जो Noun है उसको अपन कभी गिन नहीं सकते हैं। एक्सरसाइज में आपको कुछ दर्शा रहा हूँ जिसमें आपको कोमा, Common Noun पहचाननी है, proper Noun पहचाननी है, collective Noun पहचाननी है और Abstract Noun आपको पहचाननी है। आ, समझ में नहीं आओ तो दोबारा देख लेना, लेकिन जो मैं एक्सरसाइज दे रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों, क्योंकि जब भी मैं बच्चों को एक्सरसाइज देता हूँ तो एक्सरसाइज में से कहीं ना कहीं तो मैच्ड, एकदम मैच्ड प्रिडिक्शन, प्रिडिक्शन जो example है, प्रिडिक्ट जो example है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों। वीडियो को भले ही दोबारा देखना, लेकिन एक्सरसाइज सोल्व करना और कमेंट में बताना हर एक क्वेश्चन का जवाब मुझे, या फिर अपनी कॉपी पेन में बताना। ये एक्सरसाइज है, वीडियो स्टॉप कर लेना और देखना। पाँच सेकंड के लिए मैं स्टॉप कर रहा हूँ इसको ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सके इसका, या फिर वीडियो स्टॉप कर लेना। और इसके बाद अपन बात करें, ये रही कुछ एक्सरसाइज यहाँ पर। ये लास्ट वाला जो मीनिंग है, ये यहाँ पर लास्ट वाला मीनिंग है हम्बल, हम्बल मीनिंग है दोस्तों, humble, H U M B L E, humble meaning है यहाँ पर। सो थैंक यू दोस्तों। आ, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, ताकि English में आप डेली कुछ ना कुछ तो आप सीख सकते हो यहाँ पर दोस्तों। आ, मैं मैं ज़्यादा तो नहीं कहूँगा आपको कि मैं आपको बहुत ये मतलब ये वो मैं कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगा, बस मैं इतना कहना चाहूँगा कि मैं आपको डेली कुछ ना कुछ English में सिखा है के ही रहूँगा। और अगर आपका सपोर्ट रहा तो मैं आज नहीं, एक दिन में नहीं, एक दिन में नहीं, एक दिन में नहीं, लेकिन एक न एक दिन में आपको English सिखा दूंगा दोस्तों। Thank you.